नमस्कार, आप देख रहे हैं AstroSage टीवी और मैं हूं आपका अपना एस्ट्रो गुरु मृगांक। आज हम बात करेंगे सूर्य के कर्क राशि में गोचर की। वैदिक ज्योतिष में सूर्य को नवग्रहों का राजा कहा जाता है और यह सिंह राशि के स्वामी हैं और इन्हें आत्मा एवं पिता का कारक भी माना जाता है। इसके अतिरिक्त ये जातक की कुंडली में सम्मान, सफलता, प्रगति एवं उच्च पदों को भी प्रदर्शित करते हैं। सूर्यदेव 16 जुलाई 2017 अर्थात रविवार को कर्क राशि में गोचर करेंगे और 17 अगस्त 2017 गुरुवार तक ये कर्क राशि में ही स्थित रहेंगे। तो आइए जानते हैं सूर्य के इस गोचर का विभिन्न राशियों पर क्या प्रभाव पड़ता है। लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे YouTube channel AstroSage TV को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद ये जो नोटिफिकेशन की एक घंटी आती है आपके पास, इसको क्लिक कीजिए ताकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो रिलीज़ हो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। आइए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि के जातकों के लिए सूरज चौथे भाव से गोचर करेगा। इस दौरान पारिवारिक समस्याओं को लेकर आप थोड़े तनाव में रह सकते हैं। साथ ही साथ माता पिताजी की सेहत भी कुछ कमजोर रह सकती है। खासकर माताजी के स्वास्थ्य की ओर आपको अधिक ध्यान देने की आवश्यकता होगी। परिवार के लोगों पर आप हावी होने का प्रयास कर सकते हैं, जो विवाद का कारण भी बन सकता है, इसलिए इस ओर विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए। हालांकि इस बीच जीवन साथी को कार्य क्षेत्र में लाभ मिलने की संभावना है। आप भी अपने कार्य क्षेत्र में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। बस आपको मानसिक तनाव के कारण कुछ कार्य प्रभावित हो सकते हैं, उनको रोकना होगा। सरकार से आपको किसी तरह का लाभ मिल सकता है। अगर आप किसी सरकारी नौकरी में हैं तो आपको कोई सरकारी आवास अथवा वाहन भी मिल सकता है। यदि प्राइवेट क्षेत्र में जॉब में हैं तो भी आपको कोई वाहन अथवा वाहन से रिलेटेड सुविधा प्राप्त हो सकती है। उपाय के रूप में हरिवंश पुराण का पाठ करना अथवा सुनना आपके लिए उत्तम फलदायी रहेगा। आइए जानते हैं वृषभ राशि का हाल। सूर्य आपकी राशि से तीसरे भाव में संचरण करेगा। इस गोचरीय स्थिति के कारण आपके साहस एवं संकल्प शक्ति में वृद्धि होगी। आप अपने शत्रुओं पर हावी रहेंगे। छोटी दूरी की यात्रा पर जाने के योग भी बन रहे हैं। गोचर के दौरान माता-पिता का स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। भाई बहनों के साथ किसी मामले में मतभेद भी संभव है। समाज में प्रतिष्ठित लोगों से आपके संबंध स्थापित होंगे। वहीं जीवन साथी को कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है। नई जॉब मिलने पर आप अपनी वर्तमान नौकरी को छोड़ भी सकते हैं। उपाय के रूप में रविवार के दिन तांबे की कोई वस्तु दान करना आपके लिए शुभ रहेगा। आइए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मिथुन राशि की। सूर्य आपकी राशि से दूसरे भाव में प्रवेश करेगा, जिसके प्रभाव से आपकी भाषा में कुछ कड़वाहट देखने को मिल सकती है। कठोर वाणी के चलते लोग आपसे कुछ नाराज अथवा दुखी भी हो सकते हैं, या वो समझ सकते हैं कि आप अहंकारी हो गए हैं। परिवार के लोगों से आपका कुछ मनमुटाव संभव है। सरकारी क्षेत्र और जीवन साथी की ओर से आपको लाभ मिलने के पूर्ण योग बन रहे हैं। जीवन साथी की सेहत का पूरा ख्याल रखें। गोचर की अवधि में आप धन जुटाने में सफल रहेंगे। हालांकि आपको आंख से संबंधित कोई रोग हो सकता है। अपनी कार्यक्षमता और प्रयासों के बल पर आप हर परिस्थिति को अपने अनुकूल बना सकते हैं।
छोटी दूरी की यात्रा आपके लिए लाभकारी भी सिद्ध हो सकती है। उपाय के रूप में अपने पिताजी की सेवा एवं उनका सम्मान करें और सूर्य देव को लाल पुष्प अर्पित करें। आइए जानते हैं कर्क राशि के लिए इस गोचर का प्रभाव। सूर्य आपकी राशि में ही गोचर करेगा, अर्थात ये आपके प्रथम भाव में स्थित होगा। परिणाम स्वरूप आपके स्वभाव में थोड़ा सा अहम एवं भाषा में थोड़ा करवाहट देखी जा सकती है। आपके स्वभाव के कारण आपके कुछ नज़दीकी रिश्तों में कुछ खटास संभव है। खासकर जीवन साथी आपसे नाराज़ अथवा दुखी रह सकते हैं, इसलिए आप जीवन साथी के साथ कोई भी बहस ना करें और उनकी भावनाओं की कद्र करें। आपको सिरदर्द, बुखार, सीने में किसी प्रकार का संक्रमण या सूजन जैसी स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां परेशान कर सकती हैं। अधिक से अधिक द्रव्य पदार्थों का सेवन करें और सरकार से आपको लाभ भी समय में प्राप्त हो सकता है। उपाय के रूप में इस मंत्र का आपको जाप करना है, ओम घृणी सूर्याय नमः। दोबारा रिपीट करते हैं, ओम घृणी सूर्याय नमः। इस मंत्र का जाप कीजिए, सूर्यदेव की कृपा आपको प्राप्त होगी। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं सिंह राशि की। सूर्य आपकी राशि से बारहवें भाव में गोचर करेगा। इस गोचर के दौरान आपकी सेहत में कुछ गिरावट दर्ज होने की संभावना है, इसलिए समय-समय पर अपने स्वास्थ्य की जांच कराते रहें। आप विदेश में बसने का मन भी बना सकते हैं। कड़ी मेहनत के बल पर आप विपरीत परिस्थितियों को भी अपने अनुकूल बनाने में सफल रहेंगे। गोचर के दौरान आपका खर्च बढ़ सकता है, इसलिए पैसों का इस्तेमाल सही तरीके से करें। ध्यान दें, नेत्र संबंधी अथवा हड्डियों से संबंधित कोई पीड़ा हो सकती है। उपाय के रूप में रविवार को अपने बाजू में बेलमूल धारण करना आपके लिए उत्तम फलदायी रहेगा। आइए जानते हैं कन्या राशि के लिए सूर्य के इस गोचर का प्रभाव। सूर्यदेव आपकी राशि से ग्यारहवें भाव में गोचर करेंगे। इस दौरान आपको विदेश संबंधी अथवा विदेशी कंपनियों से आर्थिक लाभ होने की संभावना रहेगी। गोचर के दौरान आपकी संकल्प शक्ति में काफी वृद्धि होगी और आप अपने शत्रुओं को परास्त करने में भी सफल रहेंगे। कार्यस्थल पर आपको वरिष्ठ कर्मियों को पूरा साथ मिलेगा, परंतु किसी मामले में आप उनसे उलझ भी सकते हैं, इसको आपको ध्यान रखना होगा। ध्यान रखें, आपको अपने सीनियर्स का हमेशा सम्मान करना है। प्रेम रूपी जीवन में कुछ गुस्सा और अहंकार कड़वाहट का रंग घोल सकता है, इसलिए थोड़ा संभल कर चलें। बच्चों की सेहत में कुछ कमी देखी जा सकती है, अतः उनकी सेहत की देखभाल अवश्य करें। कुल मिलाकर सूर्य का यह गोचर आपके लिए काफ़ी हद तक प्रभावशाली रहेगा और आपको काफ़ी कुछ लाभ देने के लिए प्रस्तुत रहेगा। उपाय के रूप में रविवार को लाल कपड़ा दान में देना आपके लिए शुभ रहेगा। बात करते हैं तुला राशि की। सूर्य आपकी राशि से दसवें भाव में स्थित होगा। यह स्थिति आपके लिए शुभ संकेत दे रही है। इस अवधि में आप अपनी क्षमता से अधिक कार्य करेंगे, जिसका आपको अनुकूल परिणाम प्राप्त हो सकता है। कार्यस्थल में उन्नति होने के शुभ योग दिखाई देते हैं। आप किसी उच्च पद पर आसीन हो सकते हैं। प्रगति के मार्ग में सीनियर्स का भी भरपूर सहयोग मिल सकता है। सरकार की किसी योजना का लाभ आपको प्राप्त हो सकता है। हालांकि पारिवारिक जीवन में कुछ क्लेश जैसी समस्या पैदा हो सकती है, लेकिन किसी कार्य में बड़े भाई बहनों का सहयोग आपको पूर्ण रूप से प्राप्त होगा।
आपकी सासू माँ की तबीयत थोड़ी सी कमज़ोर रह सकती है, इस ओर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। उपाय के रूप में रविवार के दिन बैल को गेहूँ व चना खिलाएँ, आपके लिए उत्तम रहेगा। आइए जानते हैं वृश्चिक राशि का हाल। सूर्य ग्रह आपकी राशि से नौवें भाव में गोचर करेगा। यह आपके लिए अच्छा समय साबित हो सकता है। गोचर की अवधि में आप किसी लंबी यात्रा पर जा सकते हैं। यह यात्रा आपके लिए लाभकारी भी हो सकती है। दान पुण्य में आपका मन लगेगा और धार्मिक क्रियाओं में भी आपकी सक्रियता बढ़ सकती है। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ सकता है। पिताजी की सेहत का आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा, क्योंकि उनके स्वास्थ्य में कुछ कमी देखी जा सकती है। इसके अतिरिक्त ऐसा संभव है कि आपसे उनका वैचारिक मतभेद रहे। भाई बहनों से मतभेद होने के भी आसार हैं। नई नौकरी मिलने पर आप अपनी वर्तमान जॉब को छोड़ सकते हैं। आप किसी हिल स्टेशन पर घूमने की योजना भी बना सकते हैं। सरकार से किसी तरह का लाभ भी संभव है। ऐसा संभव है कि आप अपनी वर्तमान नौकरी को छोड़कर कोई दूसरी नौकरी ज्वाइन करने की ओर प्रयास करें। उपाय के रूप में रोजाना तांबे के लोटे में जल भरकर उसमें लाल कुमकुम मिलाकर सूर्यदेव को अर्पित करें। आइए जानते हैं धनु राशि के लिए सूर्य के इस गोचर का प्रभाव। सूर्य आपकी राशि से आठवें भाव में गोचर करेगा। इस दौरान आपका स्वास्थ्य कुछ कमजोर रह सकता है। इसके अलावा अचानक ही आपको धन हानि संभव है, इसलिए धन का निवेश पूरी सावधानी के साथ करें। गोचर की अवधि में आपके किसी महत्वपूर्ण कार्य में रुकावट आ सकती है। साथ ही साथ आपके पिताजी की सेहत में भी कुछ समस्या देखी जा सकती है और आपको उनसे अपने संबंधों पर भी विशेष ध्यान देना होगा। अपने गुस्से को काबू में रखें और कटु भाषा का प्रयोग ना करें। ससुराल पक्ष से विवाद की संभावना है। बच्चों का स्वास्थ्य भी कुछ कमज़ोर रह सकता है। आपको कहीं ना कहीं से कुछ अप्रत्याशित लाभ मिलने की संभावना है। बस अपने ध्यान को वैचारिक मतभेदों से दूर रखें और स्पिरिचुअलिटी की ओर ले जाएं। उपाय के रूप में आदित्य हृदय स्रोत का पाठ कीजिए, आपके लिए उत्तम रहेगा। आइए जानते हैं मकर राशि के लिए सूर्य के इस गोचर का प्रभाव। सूर्य आपकी राशि से सातवें भाव में प्रवेश करेगा। इस दौरान घर में कुछ अशांति का वातावरण रह सकता है। आपके व्यवहार में कुछ अहम एवं भाषा में कड़वाहट बढ़ेगी। गोचर के दौरान आपकी सेहत को नज़रअंदाज ना करें, क्योंकि साथ में जीवन साथी का ख्याल रखना भी आपके लिए आवश्यक होगा। इस दौरान आपके जीवन साथी से आपके संबंधों में कुछ समस्या हो सकती है। बच्चों एवं छात्रों के लिए गोचर शुभ संकेत लेकर आया है। कार्य क्षेत्र में आपको गोचर के अनुकूल परिणाम ही प्राप्त होंगे। उपाय के रूप में रविवार को तांबे की वस्तु दान करना आपके लिए उत्तम रहेगा। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अपनी कुंभ राशि की। सूर्यदेव आपकी राशि से छठे भाव में गोचर करेंगे। इस दौरान आप अपने शत्रुओं पर पूर्ण रूप से हावी रहेंगे और वो हिम्मत नहीं जुटा पाएंगे कि वो आपका सामना करें। किसी प्रतियोगी परीक्षा में आपको सफलता मिलने की संभावना रहेगी। कानूनी मामलों में भी आपको आशानुरूप परिणाम मिल सकते हैं। जीवन साथी की सेहत का थोड़ा ध्यान रखना आवश्यक होगा। आपके खर्चों में वृद्धि की संभावना भी है। व्यवसाय में साझेदारी से कुछ नुकसान होने के आसार बन रहे हैं। यदि आप जॉब कर रहे हैं तो गोचर आपके लिए अनुकूल संकेत देने का वादा कर रहा है। इस दौरान यदि आपके जीवन साथी कार्यरत हैं तो विदेश यात्रा भी कर सकते हैं। उपाय के रूप में रविवार को गेहूं अथवा चना दान करना आपके लिए उत्तम रहेगा। आइए बात करते हैं मीन राशि की। सूर्य ग्रह आपकी राशि से पंचम भाव में गोचर करेंगे। इस स्थिति में आपकी नौकरी में ट्रांसफर होने की संभावना है। कार्य क्षेत्र में सीनियर के साथ कुछ विवाद होने की भी समस्या हो रही है।
प्रेम जीवन में अपने प्रियतम से किसी बात को लेकर बहसबाजी करने से प्यार में कुछ कड़वाहट पैदा हो सकती है। अपने गुस्से पर पूर्ण रूप से नियंत्रण रखें। आप विवाहित हैं तो बच्चे थोड़े चिड़चिड़े स्वभाव के हो सकते हैं। दूसरी ओर गोचर के दौरान आप अच्छी आमदनी प्राप्त करेंगे। छात्रों को पढ़ाई में थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है। राजनीतिक क्षेत्र में भी आपकी रुचि बढ़ सकती है और आप इस फील्ड में हैं तो आपको सक्सेस मिलेगी। साथ ही आपके जीवन साथी को भी कोई अच्छा सम्मान या अच्छी अचीवमेंट प्राप्त हो सकती है। उपाय के रूप में सूर्य बीज मंत्र का जाप करें, जो कि इस प्रकार है: ओम हराम ह्रीम हरौम सह सूर्याय नमः। इस मंत्र का जाप कीजिए, सूर्यदेव की कृपा आपको प्राप्त होगी। तो ये था हमारी ओर से सूर्यदेव का कर्क राशि में गोचर का प्रभाव। हमारे और भी अधिक वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए AstroSage TV को, जो कि हमारा यूट्यूब चैनल है, और हमसे जुड़े रहिए। साथ ही आपको वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इसके अतिरिक्त आप हमारे वेबसाइट www.astrosage.com पर भी हमसे संपर्क कर सकते हैं। आपको अपने भविष्य से जुड़ी किसी भी समस्या के लिए डाउनलोड कर सकते हैं AstroSage कुंडली ऐप को और पाइए 50 प्रश्नों की कुंडली बिल्कुल मुफ्त। पुनः आप सभी को एस्ट्रो गुरु मृगांक का प्यार भरा नमस्कार।